Hello friends, this is Vihan. Important questions की सीरीज चल रही है, लेक्चर्स को पूरा देखिए और लास्ट में आपको मैं एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर बताने वाला हूँ, तो फोकस करना। अगर आपके कोई भी doubts and questions and queries हैं तो ये है HP GK HUB की टीम का नंबर, यहाँ पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। प्रोफेशनल्स के अंडर फुल CRASH COURSE आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री टेस्ट आप जूनियर ऑफिस अस्सिटेंट एग्जाम के लिए लगा सकते हैं। यहाँ पर व्हाट्सएप करिए, लेकिन व्हाट्सएप करते समय ये जरूर मेंशन करें कि आपको free test junior office assistant के लिए अटेम्प्ट करने हैं, तो यहाँ पर आपको डिटेल्स मिल जाएगी। और लास्ट में आपको मैं एक और इन्फॉर्मेटिव यहाँ पर चीज़ आपके साथ शेयर करूँगा, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, in computer what converts AC to DC. दोस्तों इंपॉर्टेंट है और आपने अपना आंसर यहाँ पर सोचना है, तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। Friends the right answer is option number D, यानी कि एस एम पी एस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, technology use to provide internet by transmitting data over wires of telephone network is. दोस्तों ये क्वेश्चंस टॉप टेन मैगजीन्स में हाईलाइटेड है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। यहाँ पर क्या बात की गई है कि टेलीफोन नेटवर्क के तारों पर डेटा जो ट्रांसफर होता है इंटरनेट प्रदान करने के लिए, उसके लिए कौन सी जो टेक्नोलॉजी है वो यूज़ की जाती है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताना है आप सभी ने, और ये क्वेश्चंस गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है, सभी को पता होना चाहिए। The right answer is options number A, यानी कि डी एस एल। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये सभी क्वेश्चंस, तो एंड तक देखिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर अभी भी आपके कोई भी doubts and questions and queries हैं तो आप व्हाट्सएप कर लेना। नेक्स्ट यहाँ पर, in CPU executes multiple program it will be known as. दोस्तों यहाँ पर क्या बात हुई है कि यदि सीपीयू एक साथ कई कार्यक्रमों को निष्पाश-, निष्पादित करता है तो इसे किस नाम से जाना जाएगा। ठीक है, यानी कि एग्जीक्यूट्स करता है तो इन्हें किसे किस नाम से जाना जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताना है। The right answer is option number C, यानी कि मल्टीटास्किंग। फ्रेंड्स यहाँ पर क्या बात हुई थी कि यदि सीपीयू एक साथ कई कार्यक्रमों को एग्जीक्यूट्स करता है तो इसे मल्टीटास्किंग के नाम से जाना जाएगा। क्लियर, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, which functions key is used to check spellings. Very very important questions और सभी को I hope clear भी होगा इसका सही आंसर क्या होगा, तो आना चाहिए, बताइए इसका सही answer. The right answer is option number सी यानी कि एफ सेवन। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which among following is engine of computer. ठीक है, बताइए कंप्यूटर का इंजन यहाँ पर बात की गई है, आना चाहिए। और दोस्तों फ्री टेस्ट आप किस तरह से लगा सकते हैं मैंने आपको स्टार्टिंग में मेंशन कर दिया है। जिन्होंने पहले के लेक्चर्स, डिस्क्रिप्टिव लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहां पर आपको लिंक मिल जाएंगे। The right answer is option number D यानी कि प्रोसेसर। आई होप सभी का आंसर सही हुआ होगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, what can be considered as a basic building blocks of a digital circuit. क्या बात हुई, डिजिटल सर्किट की जो बेसिक निर्माण खंड है यानी कि basic building blocks of a digital circuit के रूप में किसे माना जा सकता है। ठीक है, आना चाहिए सभी को क्वेश्चंस ये। दोस्तों HAMIRPUR BOARD जब भी हम बात करते हैं तो मॉडिफाइड क्वेश्चंस के लिए जाना जाता है, जैसे कि आप सभी को क्लियर भी है। ठीक है, और जीके के टेस्ट भी आप लगा सकते हैं, कंप्यूटर के भी आप लगा सकते हैं, व्हाट्सएप कर लेना। बताइए, the right answer is option number C यानी कि लॉजिक गेट। आई होप सभी को इसका आंसर्स पता होगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि हम previous three years paper analyse करते हैं, HPSSC, HPPSC, central level के एग्जाम और टॉप टेन मैगजीन्स, क्वेश्चंस हाईलाइटेड के साथ साथ एमसीक्यूज और मॉडिफाइड आपके लिए रहते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, which among following is responsible for finding and loading operating system into RAM. दोस्तों इनमें से कौन रैम में ऑपरेटिंग सिस्टम को फाइंड करने और लोड करने के लिए जिम्मेदार है? बताइए। ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं, सभी को आंसर आना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि फेब मार्च के बीच में आपका पेपर हो जाएगा। बताइए, the right answer is option number C यानी कि बूटस्ट्रैप लोडर। और दोस्तों आई होप सभी को इसका आंसर मालूम भी होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, which type of storage device is a BIOS. दोस्तों बायोस किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, सभी को इसका आंसर आना चाहिए। The right answer is option number B यानी कि प्राइमरी टाइप का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, an electronic path that sends signals from one part of computer to another is. एक इलेक्ट्रॉनिक वे जो कंप्यूटर के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में सिग्नल बेचा, भेजता है उसे क्या कहते हैं? सभी को पता होना चाहिए। The right answer is option number B यानी कि बस। ठीक है, और इसका आंसर अगर आपको पता नहीं था तो सच मानिए अभी भी आपको बहुत मेहनत की जरूरत है। अगर सही हो रहे हैं आपके आंसर्स तो वेल डन। ठीक है, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सभी के सभी आपको आंसर्स क्लियर करने हैं, लेकिन आपको परफॉर्मेंस अच्छी रखनी है क्योंकि सत्रह सौ छप्पन पोस्ट है, ढाई लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने यहाँ पर अप्लाई किया है। ठीक है, तो जो ज़्यादा फाइट करेगा सीट्स उसी को जाएगी। ठीक है, next, a LAN can cover a distance of kilometre. बताइए, ये तो आना चाहिए, बेसिक सा क्वेश्चन है। The right answer is option number दो किलोमीटर। ठीक है, in TDM slots are further divided into, TDM में स्लॉट्स को आगे यानी कि डिवाइड किया जाता है? फ्रेम्स में, सेकंड्स में, बिट्स में या फिर पैकेट्स में? बताइए। टीडीएम्स में आना चाहिए सभी को क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जल्दी से सोचिए इसका सही आंसर क्या होगा। The right answer is option number A यानी कि फ्रेम्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, if a WAN is wholly owned by a signal company including all intermediate links it is a called network. बताइए दोस्तों, ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में देखने को मिला है, अभी करंटली के जितने भी एग्जाम हुए हैं, ठीक है, और ये क्वेश्चंस बहुत ही बहुत ही ज़्यादा हाईलाइटेड है, आना चाहिए आपको। इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनेंगे। बताइए, ऑप्शंस आपके सामने हैं। द राइट आंसर इज, सभी के पास थ्री सेकेंड्स रहेंगे दोस्तों, जल्दी से सोचिए। The right answer option number C N की एंटरप्राइज नेटवर्क। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, D H C P full form बतानी है, बताइए, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एब्रीविएशंस भी आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगी, लेकिन कौन सी एब्रीविएशंस आपको पढ़नी है, कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी हाईलाइटेड है, ये सब कुछ आपको क्लियर होना चाहिए। बताइए, the right answer is option number A यानी कि डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशंस प्रोटोकॉल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, a network switch usually uses dash to determine the destinations device before forwarding a packet. ठीक है, बताइए, इंपॉर्टेंट है, सभी को आना चाहिए। इंपॉर्टेंट QUESTIONS की सीरीज चल रही है, अगर अभी भी आपको क्लियर नहीं है तो व्हाट्सएप कर लेना, क्योंकि ये जॉब छूटनी नहीं चाहिए। और दोस्तों एक और खास बात, जितने भी फ्री टेस्ट आपके हो रहे हैं, नेक्स्ट फ्री टेस्ट आपका कब होगा इसकी डिटेल्स ले लीजिए, कब होगा इसकी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। और दोस्तों जो फ्री टेस्ट में इस बार टॉप करेगा, यानी कि आगे से आगे जितने भी हमारे टेस्ट रहेंगे, हमारे बहुत सारे टेस्ट रहते हैं, एक दिन छोड़ के आपका टेस्ट होता है, ठीक है, फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट ही टेस्ट रहते हैं। और जो टॉप करेगा इस बार उसे दोस्तों बिल्कुल फ्री CRASH COURSE मिलेगा। ठीक है, तो मेहनत करनी है, फ्री टेस्ट लगाइए और अपने आप को टॉप करिए और फ्री CRASH COURSE में आप एनरोलमेंट लीजिए दोस्तों। और यही आपके लिए इम्पोर्टेंट न्यूज़ थी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई कि मैं आपको एक बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव यहाँ पर आपके साथ चीज़ शेयर करूँगा। तो यही वो चीज़ शेयर की मैंने आपको कि अगर आप फ्री टेस्ट में टॉप करते हैं तब आपको बिल्कुल free of cost CRASH COURSE में एनरोलमेंट मिलेगी प्रोफेशनल्स के अंडर। The right answer is option number A यानी कि MAC address is a collection of point to point link that may from Form a circles. बताइए, एक पॉइंट टू पॉइंट से एक जो कलेक्शंस है एक मंडल बना सकता है। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, आपको क्लियर भी होना चाहिए, क्योंकि जब भी हम टोपोलॉजी की बात करते हैं तो यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे। और टोपोलॉजी कौन कौन सी ring ring topology, star topology, ठीक है, जितनी भी टोपोलॉजीज हैं इनके स्पेसिफिकेशन से लेकर आपको इनका स्ट्रक्चर से लेकर कितना कितना इनका जितना भी इंपॉर्टेंट की फैक्ट्स हैं वो आपको क्लियर होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस होगा। The right answer is option number C, यानी कि रिंग टोपोलॉजी, ठीक है। और अभी मैंने आपको क्लियर कर दिया है, जो भी इंफॉर्मेटिव मैंने चीज़ चीज़ आपके साथ शेयर की है कि अगर आप फ्री टेस्ट में टॉप करते हैं तब आपको बिल्कुल free of cost crash course में एनरोलमेंट मिलेगी। प्रोफेशनल्स के अंडर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और आप डायरेक्ट सरकारी सीट हासिल कर सकते हैं। व्हाट्सएप कर लेना, नंबर आपको मैंने स्टार्टिंग में बता दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। और जिन्होंने लेक्चर्स नहीं देखे ओल्ड, डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो जुड़े रहिए फिलहाल दोस्तों इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।